आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Explain the origin of the force of friction. तो हमें बताना है force of friction का ओरिजिन क्या है। तो जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट को किसी सरफेस पे मूव करते हैं, अगर ये एक ऑब्जेक्ट है, इसे मैं ग्राउंड पे मूव करूँगा तो क्या होगा, इसके बीच में कॉन्टैक्ट सरफेस पे हमारा फ्रिक्शन एक्ट करेगा। बट ऐसे हम देखते हैं नॉर्मली तो हमें कुछ इसमें बॉन्डिंग वगैरह कुछ दिखता नहीं है। बट अगर इसे हम माइक्रो लेवल पे देखें, नैनो स्केल पे देखें, तो हमें देख सकते हैं कि जो सरफेसेस होते हैं ना, वो काफ़ी ज़्यादा रफ होते हैं। और इस वजह से जो दोनों सरफेसेस जब मूव करते हैं तो आपस में इंटरलॉक हो जाते हैं, और उस इंटरलॉकिंग से फिर निकलने के लिए हमें फोर्स लगाना पड़ता है। तो यही जो इंटरलॉकिंग की वजह से हमें एक्स्ट्रा फोर्स लगाना पड़ रहा है, वही फोर्स होता है हमारा force of friction. ओके, और force of friction का डायरेक्शन क्या रहता है? ये डायरेक्शन रहता है opposite to the relative motion. तो हम कह सकते हैं direction is opposite to motion of object, क्योंकि ये हमेशा रिलेटिव मोशन को रेजिस्ट करता है, उसे होना नहीं देना चाहता है। रिलेटिव मोशन को ये कभी होने नहीं देना चाहता है फ्रिक्शन। और होता क्यों है? क्योंकि जो नए नए सरफेसेस जो रहते हैं वो आपस में इंटरलॉक कर जाते हैं, और उससे निकलने के लिए हमें जो फोर्स लगाना पड़ता है वही force of friction होता है। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।